नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका ओला इसटर वीडिके में दोस्तों इस वीडियो में वालविकास और शिक्षश शास्त्र से महतवपून प्रश्ण आपके लेकर आए हैं जो सीटेट और टैट परिक्षा के लिए यह कोश्चन महतवपून हैं और प्रीवियस एयर में यह कोश्चन पूछे गए हैं सो वीडियो को लाइकन शेर कर दीजे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे बैल आइकन को प्रेस कर लीजे तभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचेगी तो शुरू करते हैं सबसे पहला जो कोश्चन है वह है एक पीटी खेल शिक् रक्षन का अधिक अभ्यास करवाना शिक्षार्थियों को यह बताना कि शेत्र रक्षन सीखना उनके लिए किस प्रकार महत्पूर्ण है बहतर शेत्र रक्षन और सफलता की दर के पीछी के तरक सपस्ट करना या शेत्र रक्षन को परदर्शित करना और शिक्षार्थी आँसर जो होगा किये चिक्षक जो एक City रक्षन को सुधाना चाहता है तो इन में सब उन्हेम तरब लग्षव करuciones करने सवाधित सायक है तो वह एक किकशारतियों को शेत्र रक्षन का अधिक अभियास करवाना एक शिक्षक को सीड़ेड दो हजार तेरा में आया थे कोशन ओप्षन देख लिए व्याख्यान पर अधिक ध्यान देना चाहिए और ग्यान के लिए अधार उपलवद कराना चाहिए शिक्षारति दोरा की गई तूटियों को एक भयांकर भूल के रूप में लेना चाहिए और प्रतेक तूटि के लिए गंभीर टिपनी देनी चाहिए शिक्षारति कितनी बार गलती करने से बचता है उसे सफलता के माप के रूप में लेना चाहिए जब शिक्षारती विचारों को संप्रेशित करने की कोशिश कर रहे हो तो उन्हें ठीक नहीं करना चाहिए तो सही आंसर जो होगा इसका तो वो है एक शिक्षक को जब शिक्षारती विचारों को संप्रेशित करने की कोशिश कर रहे हैं जब अपने वो थोर्स आपके साथ करना चाहिए वो जब गलती करेंगे तभी वो सीखेंगे ओके नेक्स कोशन इस अंत्रपरक अनुदेशन है सीटर दो हजार तेरा कोशन है शिक्षारतियों की आशकताओं को पूरा करने के लिए समुही करण के विवित रूपों का प्रयोग करना तक्षा में परते शिक्षार करने के लिए समुही करण के विवित रूपों का प्रयोग करना नमलिखित में से फिल करना के अतिरीक्त सभी के कारण अधिगम अक्षमता उत्पन होती है सिर्फ एक के कारण नहीं होती है शिक्षन की शिक्षन सेली जनम से पहले माँदवारा मंदिरा सेवन मंद बुद्धिता के समय दिमागी बुखारane लेकिन शिक्षनmbपल है कारण यह अधीन अक्षमता उत्पन नहीं होती है यदि शिक्षारती पार के दोना लगतार गलतियां करती हैं तो शिक्षक को उप्शन है अनुदेशन कार्या समय सारणी अत्वा बैटनी की विवस्ता में प्रिवर्थन करना चाहिए पार्ट को कुछ समय के लिए छोड़ देना चाहिए और समय के बाद वापिस जाना चाहिए गलतिया करने वाले शिक्षारतियों की फैचान करना चाहिए उनके बारे में प्रचारया से बात करनी चाहिए या गलतिया करने वाले शिक्षारतियों को कक्षकक्ष से बाहर खड़ा कर देना चाहिए तो हमें positive में देखना है हमेशा answer को तो right answer होगा कि Anudation instruction जो होता है कारेया समय सारेनी टाइम टेबल और बैठने की जो व्यवस्वत होती है sitting arrangement उसमें परिवर्तन करना चाहिए निमलकित में से अंत विशी Anudation का सर्वोत का लाब यह है कि सीटर 2012 में आया था सर्वोत कृष्ट जो लाब है बताना है से शिक्षकों के अभी भूत होने की कम समावना होती है या विधार्थियों में विभिन विश्य शेत्रों के विश्य प्रकरणों के प्रतीनना पसंदगी विक्सित होने की कम समावना होती है या पाठ योजन बनाने और गती वीधियों में शिक्षकों को अधिक लचिलापन की अनुमती होती है तो निमलिखित में से अन्त विशी अनुदेशन जो होता है उसका सर्वोत कृष्ट लाभी है कि विद्यार्थ को सीखे गए ग्यान को बहुत संदर्मों में मल्टी रफ्रेंस में अनुप्रियोग करने और उनको सामानी क सक्रीद करने के अफसर दिये जाती है अफसर is the biggest positive point एक शशक्त विदाल्या है अपने शिक्षकों में निमलिखित योगताओं में से किसे बढ़ावा देगा सीटर दो हजार बारा कोशन है प्रतिस परधात्मक अभिवरती परिक्षन करने की प्रविती समरिती या अनुशा चिक्षकों के भार को हलका करने रोजमर्रा के शिक्षण से होने वाले तनाव को दूर करने या नेकता में एकतक की संकल्पना का परचार प्रसार करने तो सही आंसर है cbsc द्वरा प्रसावी समुहू प्रियोजना गतिवी जो है वो समाजिक भागिदारीता को सुगम बनान का एक शशक्त सादन है कि बच्चे सक्रिय रूप से समाजिक रूप से भागिदार उसमें रहें प्रभावी शिक्षन प्रक्रिया में सबसे महत्पून कारक है तो इसका आंसर आपको कोमेंट शेक्षन में देना है अगला है शिक्षक की सबसे मुख्य जिम्यदारी है तो बदाना है पार्थ योजना त्यार करना और उसकी अनुसार पढ़ाना या था संबव क्रिया कलापो का एवजन करना कठोर अनुशाशन बनाए रखना या विधार्थों की विभीन अधिगम शैलियों के नुसार सीखने के मौके उपलब्द कराना तो शिक्षक की सबसे मुख्य जिम्यदारी होती है कि विधार्थों की विभीन अधिगम शैलिय कि किस तना से बच्चे सीखते हैं उन्हीं गनुसार सीखने के मौके उपलग कराना गति वीधि अधारित शिक्षन किस पर बल देता हैं अनुशाशित कक्षपर सुनिशित समय अवधी में गति वीधि पूरा करने सभी विदार्ति द्वारा सक्रिय भागिदारी या यह हैं ग भी विदार्तियों द्वारा सक्रिये भागिदारिता पर बल देता है विविश्णा आत्मक शिक्षशास्तर का यह द्रेड़ विश्वास है कि एक शिक्षक को हमेशा कख्ष के अनुदेशन का नेत्रित्व करना चाहिए शिक्षारतों को सवतंतर रूप से तरक्णा नहीं कर प्रतक्ष रूप से क्या सीखते हैं और जो शिक्षक के बच्चों के अनुभवते एक्सपीरियोंस होते हैं वो महत्वपुर्ण होते हैं एक शिक्षका अपने आप से कभी प्रशनों के उत्तर नहीं देती वे हमेशा विजारतों को उत्तर देने के लिए स्मुहुच रचाय और स्योगात्मक अधिगम अपनाने के लिए प्रोथसाहित करती हैं यह उपागम के किस सिधान पर अधारित हैं सक्रिय भागिदारिता अनुदेशना आत्मक समागरी के उचित संग्ठन अच्छा उधारन प्रस्तुत करना और भूमी का प्रतिरूप बनाना या सीखने की तत पड़ता तो इसका सही आंसर है कि वो बच्चों में भागिदारी उनकी करना चाहती है तो सक्रिय भागिदार प्रत्रोंगर का शाहता है तो इसके लिए सबसे परभाविव प्रती है कि विधारते द्वारा पोधे के बीच बो न विधारतों के दो और उसके अंकूरन उसके जो भी चरन होते हैं उसका अवलोगण करना कि कैसे बीचबोया है कैसे पोधा बड़ा हुआ है महा तक व्यक्तिगत रूप से ध्यान देना महत्तपूर्ण है क्योंकि क्यों जरूरी है तो इसका सही आंसर का बच्चों की विकास दर भीन होती है और वे भीन तरीकों से सीख सकते हैं शिक्षार्थी हमेशा समूँ में ही बहतर सीखती है या शिक्षण कारकरमों में ऐसा ही बताया या इससे परतेक शिक्षार्थी को अनुशाशित करने के शिक्षकों को बहतर अफसर मिलते हैं तो बच्चों की विकास दर भीन होती है इसी वज़ा से उस पर व्यक्तिगत रूप से इंडिविजिली रूप से ध्यान देना जरूरी होता है और वे भीन तरीके से सीख सकते हैं और निमलिकित में से कौन से समझ कलिए शिक्षण को परदरशित नहीं करता है तो ज़िस बताना कि जो समझ को परदरशित करता तो वो है कि वभी ध्यारतियों by अधां कि तत्यों और और प्रक। है याद करने की योगियं बनाना ओकेज थर्द ग्यारा में आया थे question तो कौन सा है तो उसको सबसे पहले शिक्षा मनविज्ञान का ज्यान उसको होना चाहिए तभी वह बच्चों की शम्ताओं रूच्चियों को जान सकेगा तो फूर्थ option is right नेक्स question है प्रात्मिक सतर पर एक शिक्षक में निमलिखित में से किसे सबसे महत्पूर उशेषता मानना चाहिए तो वो है कि प्रात्मिक सतर पर बच्चों के लिए टीचर में धैर्या और दिर्टा होनी आवश्यक होती है वो धैर्या और दिर्टा के साथ उनको पढ़ाए बच्चे के विकास के सिधानतों को समझना शिक्षक की सहायता करता है तो बच्चों के विकास के सिधानत होती है जैसे समाने से विसिस्ट की और का सिधान व्यक्तिकत विभिनता का सिधान सीर से प्यार की और का सिधान अनुकरन का सिधान तो यह जो सिधा कि बिल्कुल सभी है शिक्षक के पूछ सकते हैं उन सभी प्रशनों के उत्तरियाद करने यह कशा के अंदर और बाहर अधिक सदिक प्रशन पूछन यह तो बिल्कुल सही है first, second and fourth, लेकिन third option is wrong अनुकरणी है शिक्षन प्रविधी को माना जाता है तो अनुकरणी है शिक्षन प्रविधी को माना जाता है कोशल नाटकिय प्रविधी, खेल विधी या इन में से कोई नहीं तो सही आंसर जो होगा वो है second option नाट के प्रविदी पुनर बलन कोशल का उपयोग करते हैं शिक्षन का अग्रसन हे तू चात्रों के प्रोत्साहान हे तू अधिकम को रूचिकर बनाने हे तू या उप्रोक्त सभी हे तू तो सही आंसर है उप्रोक्त सभी हे तू शिक्षन वीदियो तथा शिक्षन व्यू रचनाओं में अंतर होता है तो बताना है पाठ्य वस्तु का उदेश्यों का प्रारुप का या अधिनीमों का तो शिक्षन वीदियों जो शिक्षन व्यू रचनाओं होती है उनमें उदेश्यों का आंतर होता है शिक्षन के क्रियात्मक उदेश्यों को पूरा करने के लिए पाठा करम में किस पर जोर दिया जाता है तो किस पर जोर दिया जाता है तो अगर शिक्षन का जो क्रियात्मक उदेश्यों को पूरा करना है तो यह option दिये हैं तो सभी पर ध्यान दियेना चाहिए कि कक्षा का कार कैसा है कितने बच्चे उसमें हैं और उसके उनसार क्योंकि शिक्षक मिज उस पर लगता है ठीक है रेशो डिवाइड होती है और आपको कोमेंट्स में बतानी है कि कितने बच्चों पर कितने टीचर होन देना चाहिए कि शिक्षण अधिगम के अंतर सिक्षक का प्रमुख का रहे हैं तो बताना हैं लर्निघ टीच के अंतर गड़ शिक्षीश क्षक का प्रमुख का रहे होता है वह कि बाकों सीखने के लिए अभिप्रिरीद करना तो फर्स्ट ऑप्शन इस राइट फिल करना यहाँ बे डैश परिस्तीतियों के अंतरगत वे परिस्तीतिया आती है जिनके द्वारा चात्र कर नवीन ग्यान कोशल तथा अभिवृति अरजित करता है तो राइट आसा है कि अधिगम परिस्तीतियों के अंतरगत वे परिस्तीतिया आती है जिनके द्वारा चात्र क्या करता है अंतकरिया कर, इंट्रेक्शन कर नवीन ग्यान, न्यू इंफोर्मेशन न्यू टेक्नोलेजी, ठीक है अभिवृति जो होती है अभिवृति अप्टिट्यूड वह अरजित करता है थर्ड ओप्शन इस राइट अगला कूश्चन है शिक्षन अधिगम प्रक्रिया में अधिगम करता से समन्दी निमलिकित में से किन सिधानतों का पालन किया जाता है व्यक्तिकत विविंता का सिधान बिलकुल सही है इसका पालन किया जाता है बच्चे की व्यक्तिकत रूप से उस पर ध्यान दिया जाता है चात्र के इन दी चाइल्सेंटर भी इसको रखा जाता है पाट्यकरम को और बच्चों का सक्रिय सहयोग हो वो भी धियान में राखा जाता है, तो fourth option is right, अध्यापन का मुख्रे उधेशे विधारतियों को उची दिशा में प्रभावित करना, अर्थात उसके k-dir, यहां जैसे यहां लिखनार है, option है, यहां पर fill करना, यहाँ फिल करना है उचित दिश्या पर प्रभवी बना ना होता है तो बताना है तो अध्याप्ण का जो उदेश्य होता है तीचिंग का वो विजारत तो यही थे आज के question, I hope you like this video, if you like this video, so please do like, share and subscribe my YouTube channel, till then, bye bye, Rabrakhar, Jaya Mahakal, Jaya Bholinaar.